चलो। हमने लास्ट क्लास में ESOP के अंदर देखा जाए, हाँ मैंने तो कर दिया, नहीं आया नोटिफिकेशन, उसमें जाने के बाद भी नहीं आया, आ रहा है ना लाइव, नोटिफिकेशन नहीं आया। नोटिफिकेशन जैसे दस मिनट लेट हो जाता है ना तो शायद नोटिफिकेशन नहीं जाता है मुझे लगता है। चलो कोई दिक्कत नहीं है। जैसे Employee Stock Option Plan में हमने देखा था कि हम किसी एम्प्लॉय को अगर अपने पास ज़्यादा समय के लिए रोकना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम शेयर्स दे देते हैं, ठीक है ना। इसके अंदर कुछ बेसिक बेसिक टर्म्स थे जो कि हमने देखे थे, जैसे कि ग्रांट डेट, जिस दिन हमारे बीच में एग्रीमेंट होगा उसको क्या बोलेंगे, ग्रांट डेट। वेस्टिंग पीरियड, यानी जितने समय के लिए आपको बोला गया कि भैया इतने समय काम करना होगा, उस समय को बोलेंगे, उस टाइम को बोलेंगे हम vesting period. Exercise date, exercise date का मतलब होगा कि जिस दिन आपने उस शेयर्स को खरीद लिया। एक्साइज पीरियड, जितना समय ग्रेस पीरियड दिया जाता है आपको, जैसे ही वेस्टिंग डेट खत्म होता है उसके बाद बोलता है भैया तीन महीने में खरीद लेना, नहीं तो उसके बाद हम इंतजार थोड़ी करेंगे कि तुम दस साल बाद लौट के आओगे तो खरीदोगे, तो वो टाइम दिया जाता है यहाँ पे। तो ये कुछ बेसिक टर्म्स थे, उसके बेसिक हमने कुछ एंट्री देखी और एंट्री देख के हमने देखा बहुत सिंपल तरीके से आपके किताब में, आपके टेन ईयर में ये एंट्री डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हो सकता है, कुछ एंट्री को मर्ज करके किया जा सकता है जिसमें आपको कंफ्यूजन हो सकता है। तो मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूं जिसमें आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो हमने एक क्वेश्चन किया था जो कि आपकी किताब का क्वेश्चन, आपकी किताब में हालांकि दो ही क्वेश्चंस गिवन है और एक ये क्वेश्चन है जो आपकी किताब में जो कंफ्यूजन हो सकती है। तो पहले मैं एक बार ये क्वेश्चन करा देता हूं आपको, that is X grant five thousand, X ने ग्रांट किया फाइव थाउजेंड, यानी एक कंपनी है दैट इज एक्स लिमिटेड, और इसने अपने एम्प्लॉय को, जो इसका एम्प्लॉय था, इसको बोला कि भैया हम तुम्हें, अब यहाँ पे स्टॉक यानी शेयर्स है, तो फाइव थाउजेंड एम्प्लॉय को ऑप्शन दिया है कि भैया five thousand employees stock fifty rupees का, तो बोला भैया पांच हजार। अब मान के चलो हर एम्प्लॉय को एक ही, कई बार बोलता है कि ईच एम्प्लॉय को दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन, चार ऑप्शन, यहाँ पे कहीं नहीं बोला हुआ अभी तक जहां तक मैंने पढ़ा है, तो मैं मान के चल रहा हूं कि भैया पांच हजार एम्प्लॉय है और हर एक को एक एक शेयर का ऑप्शन मिल गया है। और ये काम मैंने करा एक चार का, एक चार दो हजार बीस में मैंने बोला हाँ भैया आपको शेयर्स के लिए एग्रीमेंट डील हो गया, और बोला भैया मैं तुम्हें शेयर्स जो दूंगा वो कितने का दूंगा, मात्र पचास रुपए में दे दूंगा। When market price, और इस दिन मार्केट प्राइस कितने का था, एक सौ दस रुपए का। तो मेरा अगर नुकसान लॉस की मैं बात करूं तो मेरा जो लॉस जो हम एक्सपेंस में कवर करेंगे that is हमारा कितना हो जाएगा, साठ हजार। Face value of share दस रुपए, ठीक है, वो हम प्रीमियम निकालने के काम करेंगे। The option exercise between एक मार्च इकतीस मार्च तक, ये एक मार्च से इकतीस मार्च ले लेना है, और जिसमें से भी सिर्फ पैंतालीस सौ शेयर होल्डर ने ही डिटरमाइन किया कि भैया हम ऑप्शन लेने वाले हैं। Option were exercise by the employee, remaining option lapse हो चुके हैं। The company choose close books of account thirty first March. तो सबसे पहले तो हमने खर्चे वाली जो एंट्री करी थी वही एंट्री करेंगे। सर खर्चे वाली क्या एंट्री करी थी आपने? आपने employ compensation expense account debit और टू एम्प्लॉय। अब कई बच्चों को डेट में हो सकता है कंफ्यूजन, सर कौन सा डेट होगा। ये हमेशा खर्चा जो बुक होता है साल के एंड वाले डेट पे बुक होता है, तो बुक के अंदर डायरेक्ट करा हुआ है तो मैं थोड़ा सा सिंपल तरीके से करके आपको दिखा देता हूं। तो एम्प्लॉय कंपनसेशन अकाउंट टू, आपका इसके अंदर अमाउंट कैसे निकालोगे सर? आपका नुकसान है साठ रुपए का, और कितने शेयर आपने प्रॉमिस करा है कि दोगे, that is पांच हजार, तो कितने हो जाएंगे ये तीन लाख, तीन लाख रुपए। फर्स्ट एंट्री आपकी ये हो जाएगी। इसके बाद दूसरी एंट्री क्या करेंगे, इसको स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में भेजेंगे। तो हम इकतीस मार्च को ये भी एंट्री है और फिर से इकतीस मार्च को ही स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में भेजेंगे। That is entry क्या हो जाएगा, statement profit and loss to employee compensation expense. मैं थोड़ा सा बस शॉर्ट में लिख रहा हूं और बीइंग नहीं लिख रहा, बीइंग आप नॉर्मली देख सकते हो। ये अमाउंट हमारा क्या हो गया, ड्यू हो गया, ये ट्रांसफर हो गया। अब हमारा इकतीस मार्च को ही वो बोलता है हम शेयर खरीद लेंगे, एक मार्च के और इकतीस मार्च के बिटवीन, लेकिन ये डेट नहीं बताया कब है। तो उसने बोला कि भैया हम शेयर खरीदने के लिए तैयार हैं। अब यहाँ डेट नहीं बताया तो डेट के ऊपर देखेंगे एक बार, डेट को मैं भी मिटा देता हूँ, अभी मैं समझाऊंगा जब डेट नहीं पता चल रहा तो क्या करेंगे। अब वो खरीदेगा तो हमारे पास क्या होगा, सिंपल सी बात है, हमारे पास एप्लीकेशन के पैसे आ जाएंगे बैंक में। बैंक बुक के अंदर ये एंट्री नहीं है, लेकिन ये एंट्री करोगे तो आपको सिंपल लगेगा और आसानी होगी और हंड्रेड परसेंट करेक्ट एंट्री है। और क्या आ गया आपके पास, टू शेयर एप्लीकेशन। और ध्यान से देखो सभी ने नहीं लिया, सिर्फ कितने ने लिया, पैंतालीस सौ एम्प्लॉय ने लिया, और एक शेयर कितने का दे रहे थे, पचास का।
एक शेयर कितने का दे रहे थे, पचास का, तो पैंतालीस सौ इंटू पचास, two two five, two two five, ठीक है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, अगली एंट्री के अंदर हमें शेयर को ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे हम, शेयर एप्लीकेशन और टू, पहले आउटस्टैंडिंग वाले को भी खत्म करेंगे ना डेबिट करके। आ, क्या था हमारा, एम्प्लॉय, एम्प्लॉय ऑप्शन आउटस्टैंडिंग, तो यहां करेंगे एम्प्लॉय ऑप्शन, एक इसके नाम थोड़े से बड़े हैं, एम्प्लॉय ऑप्शन आउटस्टैंडिंग है ना, और टू इक्विटी शेयर कैपिटल और टू सिक्योरिटी प्रीमियम। तो आप देखेंगे ध्यान से, सबसे पहले शेयर एप्लीकेशन आ गया हमारा कितने का, दो लाख पच्चीस हजार। अब यहाँ पे एम्प्लॉय ऑप्शन आउटस्टैंडिंग उतना ही करने वाले हैं डेबिट हम, जितना कि हम शेयर्स को दे रहे हैं। तो आप ध्यान से देखो तो सिर्फ पैंतालीस सौ से एंट्री डेबिट करिएगा आप, और पैंतालीस सौ इंटू में कितने हो जाएंगे, पचास, नहीं साठ, नुकसान तो साठ का था ना, साठ, तो पैंतालीस सौ इंटू साठ, तो that is ये दो सत्तर आ गया। अब हमारा इक्विटी शेयर कैपिटल पैंतालीस सौ ही जाएंगे, जो कि इंटू में दस, that is forty five thousand. अब एक सौ दस का सामान आप दस, नहीं ये तो सौ का है ना, दस का फेस वैल्यू दस बता दिया हम। तो अब सौ, एक सौ दस रुपए वाले सामान हम दे रहे हैं एक तरीके से, तो दस कैपिटल में चले गया, बाकी का सौ चला जाएगा सिक्योरिटी प्रीमियम में, यानी चार लाख पचास हजार। तो आप टोटल कर सकते हैं दो लाख पच्चीस हजार प्लस में दो लाख सत्तर हजार, तो चार लाख पचानवे हजार। और यहाँ पे भी क्या बन रहा है हमारा, चार लाख पचानवे हजार। और जो ऑप्शन हमारे लैप्स हो गए, लैप्स मतलब नहीं लिए, उसके हमें पैसे ट्रांसफर करने पड़ेंगे। तो उसके पैसे कैसे ट्रांसफर करेंगे, employee option outstanding account debit to, क्या करेंगे बताओ, यहां पे भेज देंगे जनरल रिजर्व। कितने शेयर के, पांच सौ इंटू में साठ, तो कितने हो गए, तीस हजार यहां चले गए। तो ये वाक्य में जो मैंने सिखाया है वो ये एंट्री होना चाहिए। बुक के अंदर आप देखोगे तो सभी एंट्री को उसने मर्ज कर दिया। मर्ज करने का रीजन ये था कि एक साल के अंदर ही ये ESOP का पूरा का पूरा टेन्योर कंप्लीट हो गया, इसलिए मर्ज कर लिया। बुक के अंदर मैं एक बार एंट्री क्लेरिफाई कर दूं ताकि आपको दिक्कत ना हो।
देखिए बुक में एंट्री करा है बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि इस किताब के अंदर इन्होंने बैंक टू एप्लीकेशन नहीं करते, तो अल्टीमेटली देखो तो हमारा भी बैंक अकाउंट डेबिट ही है। रीजन क्योंकि एप्लीकेशन से एप्लीकेशन तो कट गया ना, तो बचा तो अल्टीमेटली ऊपर बैंक। उसके बाद कहता है एम्प्लॉय कंपनसेशन 270, ठीक है हमने भी यही करा है। इसके बाद क्या कहता है आपका एम्प्लॉय शेयर कैपिटल अकाउंट आपका, ठीक है, यहाँ पहली एंट्री आपका बिल्कुल मैच हो जाएगा यहाँ पे। दूसरी एंट्री स्टेटमेंट, इसने सीधा स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस 270 ही भेजा है। सर 270 लेकिन आपने 3 क्यों भेजा है, उसके पीछे मैं वजह बता देता हूं। क्योंकि पहले हमारा ऐसा हुआ कि हमने हमेशा जो हम एक्सपेंस की एंट्री बुक करते हैं वो जाती है 31 मार्च को, समझिएगा बात, वो एंट्री कब जाती है, 31 मार्च को। और जो कंपनसेशन को एक्सरसाइज किया गया है इसने 1 तारीख को ही ले लिया है, मतलब इसने बोला कि भैया 1 से 31 मार्च को कभी भी हो सकता है। तो अगर आप मानते हो कि 1 मार्च को ही वो खरीदने आ गया है, तब तो 31 मार्च को तो आपको पता ही है कि कितना कंपनसेशन आपको एक्सपेंस डेबिट करना है, समझ रहे हो ना। जैसे मैं बोलूं कि ये आपके पास डेट है, आपको एक्सपेंस जो है ना, एक्सपेंस वाली एंट्री वो इस डेट पे बुक, बुक करनी है आपको, यानी ये वाली एंट्री आप 31 मार्च को करोगे। और अगर आपने शेयर इस डेट पे ही एक्सरसाइज कर लिया है तो इस डेट पे तो आपको एक्चुअल बातें पता ही चल गई है कि हमारे 4500 शेयर ही जाने वाले हैं। तो जब मैं इस दिन खर्चा बुक करूंगा तो मैं 4500 ही शेयर का करूंगा, मैं एक्स्ट्रा क्यों करूंगा। लेकिन अगर आपने इस डेट पे ऑप्शन एक्सरसाइज होता है, किस डेट पे, लास्ट में, तो हमें लास्ट तक नहीं पता चला था, तो लास्ट तक के हिसाब से ये एंट्री हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? अगर लास्ट तक के, अगर आप एक तारीख को, जैसे बुक वालों ने एक तारीख को कराया, तो उस केस में मैं क्या करने वाला हूं, उस केस में बड़ा सिंपल कि मुझे पता है तो मैं ये एंट्री, ये वाली एंट्री पहले करूंगा। ये वाली एंट्री कब होने वाली है सर, ये वाली यहां से होगी, ये वाली एंट्री होने वाली है 1/3 को, और ये वाली एंट्री भी होने वाली है 1/3 को, और ये वाली एंट्री जो है, ये वाली, ये मैं करूंगा 31/3 को। तो यहां पे एंट्री मैं सिंपल 270 करूंगा और 270 करूंगा। उस केस में ये वाली भी एंट्री किससे हो जाएगी, तो इसका मतलब क्या हुआ सर, आपने 270 क्रिएट किया और यहां पे भी 270 डेबिट हो गया, तो आपके पास option outstanding debit credit balance तो कुछ बचा ही नहीं, तो ये वाली एंट्री फिर नहीं होगी जो आपको किताब में देखने को नहीं मिलेगा, जो कि आप कई बार कंफ्यूज हो सकते हो सर बुक में तो ये नहीं किया है। तो बुक की एंट्री क्या है, एक ये एंट्री कर रखा है, एक ये एंट्री और दो ये एंट्री आपको देखने को मिलेगा जो मर्ज करके अल्टीमेटली उन्होंने कर दिया है। क्लियर है? तो ये भी ध्यान रखना है कि जब आपका एम्प्लॉय ESOP वाले जो पॉइंट्स होंगे उसको किस तरीके से हम कवर करेंगे। ठीक है, बताइए यहां तक कोई डाउट? सर विजुअल नहीं है, यहां तक क्लियर है सभी स्टूडेंट को? ये लीजिए, आपकी क्लास कल भी रखते हैं और कल सुबह रखते हैं। अभी मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टिक कर लेता हूं देख के, और कल सुबह क्लास रखते हैं आपकी। आ, आज दस बजे ये बच्चे आएंगे, कल दस बजे, ग्यारह बजे नहीं, ग्यारह बजे ट्वेल्थ है, नौ बजे रखते हैं, सुबह नौ बजे का टाइम ठीक है, नौ बजे रहेगा। और अभी मैं आपको like redemption of preference share के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस अभी मार्क करके मैं अपलोड कर देता हूं, जो कि आपको प्रैक्टिस करने हैं रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर के। तो आपकी किताब में हालांकि दो क्वेश्चन ही है, टेन ईयर में दो है तो वो दो कर लेंगे बस, ठीक है। तो अभी आपको प्रैक्टिस क्या करना है, सारे चैप्टर जैसे जैसे बताया हुआ है, कल भी मैंने बताए थे कि कौन कौन से चैप्टर आपको नहीं छोड़ने हैं, उसी के हिसाब से चलना है। कल सुबह नौ बजे फिर अभी रेगुलर ले लेंगे, एक हफ्ते बचे हैं बस, तो अभी रेगुलर क्लास लेके और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स करना होगा तो हम कर लेंगे। रेशो चैप्टर ऐड कर दें, चलो मैं रेशो के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं ऐड कर देता हूँ। एक तो रेशो कह रहे हो अनीशा आप, तो रेशो ऐड कर देते हैं, और आज दो तीन चैप्टर के मार्क कर लेते हैं। मेरे पास अभी जो टाइम बचा है, आज संडे है, तो मैं उसमें मार्क करके सारा का सारा डाल देता हूँ मैं। चलिए।